मुज्तबा साहब से भी बात कर लेते हैं। सर, किसको वोट दिया आप? छह विधायकों के बाद बारे में बता रहे हैं, कौन कौन से छह विधायक थे बसपा के बागी जिन्होंने वोट दिया समाजवादी पार्टी?
भाई हम लोग छः विधायक थे, सुषमा पटेल जी थी, हाकिम लाल बिंद जी थे, हम थे, असलम चौधरी थे, असलम राइन थे। हम सभी लोगों ने जो है समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को हम लोगों ने वोट दिया।
तो क्या आधार मान के जो है वोट दिया गया? क्या क्या कुछ किसी ने संपर्क किया था? अखिलेश यादव का फोन आया था या नेताओं ने?
किसी ने फ़ोन आया था ना किसी ने, हम लोग अपने मस्तिष्क से सोच विचार करके, चूँकि लोकतंत्र बचाने के लिए जो विपक्षी का हक होता है, विपक्षी दल का बनाने के लिए जो है उपाध्यक्ष का पद, उसको न बना करके किसी ऐसे व्यक्ति को बनाया जाता जो कि खुद ही बागी थे उस पार्टी के, तो उसको बचाने के लिए हम लोगों ने एक बहुत ही पिछड़ी जात के और बहुत ही सम्मानित, बहुत पुराने विधायक थे, जिनको हम लोगों ने नरेंद्र सिंह वर्मा जी को वोट दिया।
बताया तो जा रहा था कि नितिन अग्रवाल भी समाजवादी पार्टी से विधायक हैं और उनको भारतीय जनता पार्टी सपोर्ट कर रही, तो आप लोगों ने भी क्यों नहीं किया उनको सब?
भाई वो समाजवादी पार्टी में थे जब थे, लेकिन वो तो बागी विधायक है ना वो, उस वक्त तो भारतीय जनता में, तो अब वो समाजवादी पार्टी के विधायक कहाँ रह गए हैं।
ये माना जाए कि अब आप लोगों ने सपा का दामन थाम लिया है पूरी तरह से।
अब ये तो समय बताएगा। अभी तो हम लोग बहुजन समाज पार्टी के ही विधायक हैं, अभी हम लोग कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की। जिस दिन ज्वाइन कर लेंगे उस दिन क्लियर हो जाएगा कि हम लोग किस पार्टी में।
तो आप सुन रहे थे मुज्तबा हुसैन बहुजन समाज पार्टी से भी थे और हाकिम लाल बिंद, ये दो दो विधायक जो है वो बहुजन समाज पार्टी से बागी विधायक हैं और इन लोगों ने आ, समाजवादी पार्टी को वोट दिया है और साफ तौर पर डंके की चोट पे इस बात को कहा कि जो छह बागी विधायक थे बहुजन समाज पार्टी के, सुषमा पटेल, असलम रायनी, असलम चौधरी, मुज्तबा सिद्दीकी, हाकिम लाल बिंद, सुषमा पटेल, इन सब ने जो है वो समाजवादी पार्टी को वोट दिया है। और आने वाले समय में इस बात का ऐलान भी किया है इन्होंने कि आने वाले समय में हम किस दल में जाएंगे अभी ये तय नहीं है। इन्होंने लोकतंत्र को बचाने के लिए ये कदम उठाया है। कैमरामैन अरशद के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, Lucknow. मुज्तबा साहब से भी बात कर लेते हैं। सर, किसको वोट दिया आप? छह विधायकों के बाद बारे में बता रहे हैं, कौन कौन से छह विधायक थे बसपा के बागी जिन्होंने वोट दिया समाजवादी पार्टी?
भाई हम लोग छः विधायक थे, सुषमा पटेल जी थी, हाकिम लाल बिंद जी थे, हम थे, असलम चौधरी थे, असलम राइन थे। हम सभी लोगों ने जो है समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को हम लोगों ने वोट दिया।
तो क्या आधार मान के जो है वोट दिया गया? क्या क्या कुछ किसी ने संपर्क किया था? अखिलेश यादव का फोन आया था या नेताओं ने?
किसी ने फ़ोन आया था ना किसी ने, हम लोग अपने मस्तिष्क से सोच विचार करके, चूँकि लोकतंत्र बचाने के लिए जो विपक्षी का हक होता है, विपक्षी दल का बनाने के लिए जो है उपाध्यक्ष का पद, उसको न बना करके किसी ऐसे व्यक्ति को बनाया जा रहा था जो कि खुद ही बागी थे उस पार्टी के, तो उसको बचाने के लिए हम लोगों ने एक बहुत ही पिछड़ी जात के और बहुत ही सम्मानित, बहुत पुराने विधायक थे, जिनको हम लोगों ने नरेंद्र सिंह वर्मा जी को वोट दिया।
बताया तो जा रहा था कि नितिन अग्रवाल भी समाजवादी पार्टी से विधायक हैं और उनको भारतीय जनता पार्टी सपोर्ट कर रही, तो आप लोगों ने भी क्यों नहीं किया उनको सब?
भाई वो समाजवादी पार्टी में थे जब थे, लेकिन वो तो बागी विधायक है ना वो। उस वक्त तो भारतीय जनता में, तो अब वो समाजवादी पार्टी के विधायक कहाँ रह गए हैं?
ये माना जाए कि अब आप लोगों ने सपा का दामन थाम लिया है पूरी तरह से।
अब ये तो समय बताएगा। अभी तो हम लोग बहुजन समाज पार्टी के ही विधायक हैं, अभी हम लोग कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की। जिस दिन ज्वाइन कर लेंगे उस दिन क्लियर हो जाएगा कि हम लोग किस पार्टी में।
तो आप सुन रहे थे मुज्तबा हुसैन बहुजन समाज पार्टी से भी थे और हाकिम लाल बिंद, ये दो दो विधायक जो है वो बहुजन समाज पार्टी से बागी विधायक हैं और इन लोगों ने आ, समाजवादी पार्टी को वोट दिया है और साफ तौर पर डंके की चोट पे इस बात को कहा कि जो छह बागी विधायक थे बहुजन समाज पार्टी के, सुषमा पटेल, असलम रायनी, असलम चौधरी, मुज्तबा सिद्दीकी, हाकिम लाल बिंद, सुषमा पटेल, इन सब ने जो है वो समाजवादी पार्टी को वोट दिया है। और आने वाले समय में इस बात का ऐलान भी किया है इन्होंने कि आने वाले समय में हम किस दल में जाएंगे अभी ये तय नहीं है। इन्होंने लोकतंत्र को बचाने के लिए ये कदम उठाया है। कैमरामैन अरशद के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, Lucknow.